ध्यान रखके नियम बनाया जाए, हमारे देश में ऐसे नियम बने हुए हैं, कि जिसके बारे में मैं 20 नियम बना सकता हूँ, मेरी पत्नी की मिर्तु 2003 में हो गई, और मुझे मुझे मुआबजा नहीं दिया उसके उसके उसमे के कि इसमें पती को देने का प्रोभीजन नहीं है अगर आपकी मिर्तु वोई होती तो पत्नी को मिल जाती तो ऐसे अनेक नियम है लेकिन इस मामले में यह हमेशा होता रहे यह भी तै होना चाहिए अगर यह है कि भाई अगर वो बहु के पास पैसे हैं तो क्या वो बहु अगर फैमिली से जूरी नहीं होती है तो क्या होता है क्योंकि एक नियम तो साफ है कि अगर वो लड़की शादी करती है तो उसका पेंसन रुख जाएगा सरकारी मशिनिरी का रोल है क्या प्रेम कुमार जी इसमें सरकारी मशिनिरी का तो मुझे कोई रोल नजर नहीं आता है क्योंकि उन्होंने तो वही किया होगा जिस तरह से पहले से कैप्टन अंचुमान ने तय करा होगा जिश्यत रूप से फंड को तो आप इदर उदर बाट सकते हैं, लेकिन मुहबबत को कैसे बाटते हैं, नहीं बाट सकते हैं, तो फंड को decision लेने का अक्तियार शहीद तब जब जिवित थे उनके पास था और रहता है, लेकिन अब इस विश्यत पर जब हम चर्चा कर रहे हैं तो ये ध्यान में आता है कि क्या वो उतने परिपक्य बैक्ति नहीं होता है, क्या कि अपनी ही माबाप के सोचने से बिलकुल different सोच करके एक decision ले चुका होता है, एक बात ये समझ में आती है, तो क्या एक socially एक foundation होना चाहिए, जिसको rule बोल करके हो कि ये सब पर मान्य होगा, ये मानना ही पड़ेगा, monetary मामले में, एक बेक्ति decision लेगा, उससे गलती हो सकती है, वो पत्नी के प्रभाव में आये, तो पत्नी को 100% नौमनी बना दे, वो माबाप के प्रभाव में रहे, तो माबाप को बना दे, तो इसमें गलती तो हर situational है, उस महिला के जो बिद्वा है उनके गोद में अगर बच्चा होता, तो हम सब की सहनुवती उस बच्चे के साथ होती, इसी तरीके से कही परिवार ऐसे हैं, जहांपर की शहीद की बिद्वा को किसी न किसी रिष्टेदार के साथ में देवर, जेट कहीं से शादी कर दी जाती है, कि ताकि वो और है, ये ये मुझे नहीं लगता कि ये वो परिवार तय कर सकता है, कि उनकी शादी चोटे बेटे से करा दो, वो मुस्विती की इच्छा है, ये बहुत प्रगती शील सोच है, महिला पर निर भर है, लेकिन जो आबो हवा है, ये मुझे लगता है, ये सोच आज के समय में होनी चाहि ये हमें इस तरह बढ़ना चाहिए, क्या ये जरूरी है, कि परिवार कह रहा है, कि उनके बेटे के साथ शादी करा दो, तो वो सोचना चाहिए, उस महिला को भी, वो उनकी मर्जी है, वो जो करना चाहिए, मैं आपने दूसरे तरह से देखा, मैं वही बात कह रहा हूँ, कि महिला को डिसीजल लेने देना चाहिए, कि क्या करना है, उस पर कोई निरने कैसे दूपा जाएगा, कि आप इस से शादी कर लिजे, या इस से मत कीजे, कैसा उसको बात का जीवन जीना है, तो केस टू केस भाहरी कर रहा है, हम कह रहे हैं कि जो नियम हो, नियम सरकार और समा आप नजर आए, ये, मैं एक बार, ये एक बार, रवी जी हमारे से फिर से जुड़ गए हैं, जरा वो, मैं उनसे पूछ लेती हूँ, रवी जी जरा आप लो, आपकी मांग क्या है, आज जरा हमारे दर्शकों को बता दीजे, वो बहुत जरूरी है जानना, क्योंकि आप, आपने बहुत से लोगों से बात की है इस मुद्दे पर, और जैसा आपने कहा कि ये तस्वीर ही बदल गई है, आप लोगों की मांग क्या है अब? मुझे नहीं लग रहा हूं तक आवाज जा रही है, करनल शेलेंडर सिंग के पास जाएंगे, करनल सिंग मैं आप चाह रही हूं क्योंकि मैं अगली ख़बर पर बढ़ूँ, उससे पहले मैं आप से पूछ रही हूं, इस पूरे मामले में, क्योंकि ये बार-बार ये एक त करना था, वो कर दिया है अपनी तरफ से, मैं ये आप से पूछना चाह रही हूं, कि इसमें बदलाव की बात कही जा रही है, कैसे बदलाव हो सकता है, अगर हमारी सोशल एथिक्स और इथास कहती है, कि हमें बदलाव करना चाहिए, बदलाव के ओपर डिसीजन और कंसिडर हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं, मुझे लगता है, कि जितने भी लोग बात कर रहे हैं, वो बहु कैसी थी, I think ये हम उस लड़की के साथ जाती कर रहे है, वो बहु कैसी थी is not important, what is important is, कि वो अपने हस्बेंट के साथ कैसी थी, पहली बात, दूसरी बात, जरूर emotional cord है मे मेरा कि माबाब का हक कैसे कम हो सकता है अगर बहु आ गई, but at the same time, एक officer, वो भी medical officer, इतना intelligent officer जैसा उसके फादर बता रहे हैं, आपको लगता है कि उसने किसी पागलपन में ये अपना will लिखा होगा, अपना NOK डिकलेर किया होगा, वो अपने खुद के signature के साथ होता है, जायज और नाजायज होने की, तो मैंने बताया कारगिल के time, ये option first time open किया गया था, कि आप उसे 50-50 कर सकते हैं, 70-30 कर सकते हैं, 100% कर सकते हैं, अब अगर जो सैनिक, जो officer, अपनी चीज के लिए decide कर रहा है, अब ये कह पाना कि शायद वो young था, या old था, मेरे खहल ये उसक लड़की की शादी किसके साथ होनी चाहिए, ये हमने बहुत साल पहले ये, मैं जो बता रहा था, 93 में, 2002 में, कि जब ये सारी बाते चलती थी, तो हमें भी बड़ा अजीब लगता था, क्यों शादी इंपोज करी जाए, उस लड़की का हक नहीं है, कि वो अपनी जिंदग करें, और जहां तक बात आती है कि किसी का बच्चा होना चाहिए या नहीं, अगें उस दारी के साथ हम जाती कर रहे हैं, कि अगर बच्चा है तो सब कुछ मिलना चाहिए, नहीं तो नहीं मिलना चाहिए, ये एक बड़ा सोशल पेचीदा मामला है, मुझे लगता है कि येस इसके उपर consideration जरूर होना चाहिए, और एक clear cut policy होनी चाहिए, कि इस तरह का सम्मान, राशी की बात नहीं कर रहा है, क्योंकि वो कीर्ती चक्र, वो परमवीर चक्र, अब बाटोगे कैसे, मुझे ये नहीं चाहिए, वो बाटोगे कैसे, और इसलिए परेवार जब कह रहा है क कि वो हमारे पास होना चाहिए, तो इसको लेकर एक पूरी बहस सी छड़ गई, और मैं बार-बार कह रही हूँ कि जो उनकी बहूं है, इसम्मिती, उनको भी आकर शायद एक public domain में statement देना चाहिए, क्योंकि इससे बहुत सी धारनाएं लोग बनाते हैं, और मुझे लगता है दोनों तरफ से वो बनती हैं, तो उनकी धारनाओं को पीछे छोड़ कर हमें आगे बढ़ना है, उसके लिए जरूर है कि वो जरूरी है, वो एक statement है, बेराल मैं आगे बढ़ती हूँ और आगे बढ़ते हुए कुछ तस्वीरे आपको दिखाना चाहती हूँ, अगली ही शादी देखे, शादी अनन्त अंबानी की और उस शादी में बहुत से सियासी महमान पहुचे, अब मैं आपको जरा एक तस्वीर दिखाना चाह रही हूँ, वो तस्वीर इसलिए important है क्योंकि शादी थी अंबानी परिवार में, और उसमें महमान थे, बॉलिवुट से त पहुचेते, ये तस्वीर जरा देख लीजिए, अखिलेश यादव के परिवार की तस्वीर है, इसके बाद उन्होंने एक तस्वीर ट्वीट भी की और बधाई भी दी है परिवार को, अंबानी परिवार को, उन्होंने ये तस्वीर डाली और कहा कि मैं उस शादी में पह आई अनन्त और रादिका को ये तस्वीर उन्होंने ट्वीट की, मैं ये तस्वीरे आपको क्यों दिखा रही हूं?